नमस्कार दोस्तों, Assistant Professor कैरियर मार्गदर्शन वीडियो सीरीज में मैं आप सबका स्वागत करता हूं। ये इस कैरियर मार्गदर्शन सीरीज की दूसरी वीडियो है जिसमें आज हम जानने वाले Assistant Professor की चयन प्रक्रिया, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हो, स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हो, स्टेट हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट से वैकेंसी निकली हो, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन या प्राइवेट यूनिवर्सिटी में सिलेक्शन का प्रोसेस, चयन प्रक्रिया किस प्रकार से रहती है, डिटेल्ड में जो है हम यहाँ पर समझने वाले हैं। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है तो आप धैर्य बनाकर रखें, लेकिन इतना आश्वासन मैं आपको देता हूं कि अगर ये वीडियो आपने पूरी देखी बिना स्किप करे तो कोई भी डाउट चयन प्रक्रिया से संबंधित आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। दोस्तों, इसमें पहली जो वीडियो है Assistant Professor kaise bane, पूरी प्रक्रिया हमने जो भी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है नए बदलाव के साथ जो है हमने यहाँ पर आपको बताया है। सो इस वीडियो को आप देख सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आई बटन पे भी जो है इसका लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो को आप जरूर देखें क्योंकि कोई भी डाउट Assistant Professor के संबंध में आपका यहाँ पर नहीं रहने वाला है। हम Assistant Professor पर पूरी एक करियर गाइडेंस वीडियो बना रहे हैं जिसमें आप आज जो है ये दूसरी वीडियो आपको यहाँ पर मिल रही है। सो, इस वीडियो में आपको method of selection in central universities क्या फॉलो करती है, state public universities, government college and private universities, इन सभी का सिलेक्शन प्रोसेस हम वन बाय वन समझने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले इन जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पर दे रहा हूँ उसका सोर्स क्या रहने वाला है, तो यहाँ पे जो सोर्स है एकदम ऑथेंटिकेटेड है। यूजीसी रेगुलेशन 2018 के आधार पर सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है, साथ ही साथ सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज जो है वो क्या रिक्रूटमेंट प्रोसेस फॉलो करते हैं, राज्य लोक सेवा आयोग जैसे कि उत्तर प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग, मध्य प्रदेश, बिहार, वो सब क्या फॉलो करते हैं, या हायर एजुकेशन जो सर्विस कमीशन है जैसे कि Uttar Pradesh higher education service commission है वो यहाँ पर क्या फॉलो करता है, उन सभी के आधार पर जो है हम यहाँ पर आपको ऑथेंटिकेटेड इंफॉर्मेशन देंगे। पहले आवेदन कैसे करना होता है, तो यहाँ पे जो एडवर्टीजमेंट है उसमें क्लियरली मेंशन होता है कि आपको आवेदन ऑनलाइन करना है, कहीं पे आपको ऑफलाइन करना होता है, कहीं पे आपको ऑनलाइन के साथ साथ हार्ड कॉपी भी जो है आपको यहाँ पर भेजनी होती है। अच्छा, सबसे पहला जो सिलेक्शन का जो तरीका है, मेथड है, वो यहाँ पर हम समझते हैं। पहला जो तरीका है आपका यहाँ पर रिटन एग्जाम, पहले लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। ये तो आपका पहला तरीका है। दूसरा तरीका होता है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में क्या होता है कि यहाँ पर केवल इंटरव्यू के माध्यम से जो है आपका यहाँ पर सिलेक्शन होता है, लेकिन इंटरव्यू से पहले जो है आपको यहाँ पर शॉर्ट लिस्ट किया जाता है इंटरव्यू के लिए। अब क्या क्राइटेरिया जो है शॉर्ट लिस्टिंग का होता है, वो क्राइटेरिया यूनिवर्सिटी में इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्टिंग का क्राइटेरिया अलग होता है। दूसरा, कॉलेज में जो भी गवर्नमेंट कॉलेज है या यूनिवर्सिटी के जो कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज हैं उनमें शॉर्ट लिस्टिंग का क्राइटेरिया इंटरव्यू के लिए वो अलग रहता है यूनिवर्सिटी से। तीसरा जो तरीका होता है वो होता है कि आपको marks of academic qualification, personal achievement of the candidate, यानी कि यहाँ पे आपकी जो tenth, twelfth, graduation, post graduation या कोई अचीवमेंट है आपका, उसके आधार पर कुछ मार्क्स आपको यहाँ पर आवंटित किए जाते हैं, दिए जाते हैं। उसके बाद आपकी लिखित परीक्षा होती है, फिर इंटरव्यू होता है। तो इस तरीके से जो है ये तीन मेथड मेनली फॉलो किए जाते हैं Assistant Professor की चयन प्रक्रिया में। अब डिटेल में वन बाय वन हम यहाँ पर समझने वाले हैं कि आ, राज्य लोक सेवा आयोग कौन सा मेथड यूज करता है सिलेक्शन में, सेंट्रल यूनिवर्सिटी कौन सा मेथड करता है, दिल्ली यूनिवर्सिटी, बीएचयू वगैरह कौन सा मेथड जो है यहाँ पर करते हैं। अब आपका यहाँ पर ये सब क्लियर होने वाला है। सो, दोस्तों Assistant Professor कैरियर मार्गदर्शन में जो है काफ़ी सारी वीडियो जो है आप लोग पसंद भी कर रहे हैं। ये सारी वीडियो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जो है यहाँ पर उपलब्ध है। आपको मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ पर Assistant Professor कैरियर मार्गदर्शन जो है वहाँ पर आपको एक पूरी लिस्ट मिल जाएगी जिनमें ये सारी जो है वीडियो अगर अभी तक आपने नहीं देखी तो ये सारी वीडियो आ, कैसे बने विशेष भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे पीसीएस अधिकारी कैसे बने, डीएसपी कैसे बने एंड बेसिक शिक्षा अधिकारी कैसे बने। साथ ही साथ जो है Assistant Professor से रिलेटेड काफ़ी सारी कैरियर गाइडेंस वीडियो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप यहाँ पर ये सारी वीडियो जो है प्राप्त कर सकते हैं, देख सकते हैं। सबसे पहला मेथड जिसमें कि आपकी लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद इंटरव्यू होगा और चयन का आधार रिटन एग्जाम प्लस इंटरव्यू रहने वाला होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपकी लिखित परीक्षा, फिर इंटरव्यू, उसके बाद फाइनल मेरिट बनेगी एंड इस प्रकार से जो है आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। अब कौन-कौन इस मेथड को जो है इस सिलेक्शन प्रोसेस से कौन भर्ती करता है, तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। भर्ती जितने भी लगभग जो है स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन है, जैसे कि आपका बिहार लोक सेवा आयोग है, मध्य प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग है एंड यहाँ पे जो उत्तर प्रदेश में भी जो है इसी प्रकार से जो है यहाँ पर भर्ती की जाती है Assistant Professor की। लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद इंटरव्यू होगा, तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर आपका सिलेक्शन होता है। ठीक है, Uttar Pradesh higher education service commission UPHESC के द्वारा भी जो है Assistant Professor का रिक्रूटमेंट लिखित परीक्षा प्लस इंटरव्यू के माध्यम से जो है यहाँ पर कराया जाता है। ठीक है, नाउ अब हम यहाँ पर देख लेते हैं ये उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के द्वारा चयन का आधार लिखित, यहाँ पे आप 10 नंबर पॉइंट पे देख सकते हैं, चयन का आधार लिखित परीक्षा तथा साक्षात्कार यानी कि आपका इंटरव्यू होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर आपका ये दिया गया है उत्तर प्रदेश यूपीएचईएससी का। राइट नाउ जो दूसरा मेथड होता है वो हम यहाँ पर देख लेते हैं जिस, जिसमें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट आपका कराया जाता है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट यानी कि इंटरव्यू के आधार पे। अब यहाँ पे जो है दो तरीके मैंने यहाँ पे आपको बताए थे कि शॉर्ट लिस्टिंग जो है इंटरव्यू से पहले इंटरव्यू के लिए जो है आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। अब किस प्रकार से शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, ये क्राइटेरिया आपका जो यूजीसी का रेगुलेशन 2018 है उसके अपेंडिक्स में जो है यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है, अलग-अलग, चाहे वो यूनिवर्सिटी का हो चाहे कॉलेज का। अच्छा, इस मेथड से भर्ती कौन करता है, तो जितनी भी सेंट्रल पब्लिक यूनिवर्सिटीज हैं, आपकी केंद्रीय विश्वविद्यालय है, जैसे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी है, जामिया मिलिया इस्लामिया है, जेएनयू जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है, बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, और जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है या स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज है, जैसे कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटीज है या आपकी जो है H N B Garhwal university है, या आपकी जितनी भी स्टेट गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज़ होती है उनके द्वारा जो है ये मेथड जो है फॉलो किया जाता है। और यूनिवर्सिटीज से जो कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज डिग्री कॉलेज होते हैं, जैसे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज है, गार्गी कॉलेज है, है ना, मिरिंडा हाउस कॉलेज है, इन सभी कॉलेजों में जो है यही मेथड डायरेक्ट रिक्रूटमेंट का जो है यहाँ पर फॉलो किया जाता है। तो ये मेथड समझना आपको बहुत ही आवश्यक हो जाता है, क्योंकि जितनी भी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ है, जितनी भी अच्छी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ है, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़, यही मेथड फॉलो करती है। ठीक है, अच्छा, यहाँ पे हम अब हम यहाँ पर इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्टिंग क्राइटेरिया देखते हैं। सबसे पहले जो है हम यहाँ पर देख लेते हैं, ये यूजीसी रेगुलेशन 2018 में दिया गया है। यहाँ पे एकेडमिक स्कोर के आधार पे ग्रेजुएशन की परसेंटेज, पोस्ट ग्रेजुएशन की परसेंटेज के आधार पे जो है आपको यहाँ पर मार्क्स अलॉट किए जाते हैं। एक पूरा हंड्रेड अंकों का जो है यहाँ पर आपका एक पूरा यहाँ पे अंक दिए गए हैं। हंड्रेड अंकों में से जो भी परसेंटेज आपकी बनेगी, आप अगर एमफिल करते हैं तो परसेंटेज के आधार पर अंक दिए जाते हैं। इसी प्रकार से जो है यहाँ पे अगर आप पीएचडी कर रखी है तो यूनिवर्सिटी के सिलेक्शन प्रोसेस में 30 एक्स्ट्रा अंकों का वेटेज पीएचडी वालों को दिया जाता है। यानी कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में पीएचडी वालों को नॉर्मल कैंडिडेट जिनके पास नेट है, जेआरएफ है, उनसे यहाँ पर 30 अंक एक्स्ट्रा उनको दिए जाते हैं। यानी कि पीएचडी वालों की बल्ले बल्ले जो है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में हो जाती है, क्योंकि उनका जो एकेडमिक स्कोर है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होता है। तीस अंकों की बढ़त काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर नेट विद जेआरएफ है तो सात अंक आपको मिलेंगे, नेट है तो केवल पाँच, सेट स्लैट है तो तीन। अब यहाँ पे जो रिसर्च पब्लिकेशन आप यहाँ पर पब्लिश करते हैं वो दो अंक एक के लिए मिलेंगे, दस अंकों का अधिकतम मिलेगा। टीचिंग एक्सपीरियंस है तो हर एक एक साल के लिए आपको दो अंक दिए जाएंगे, अधिकतम दस अंक। कोई नेशनल लेवल, इंटरनेशनल या स्टेट लेवल का अगर आपके पास अवार्ड है तो उसके लिए भी अंक आपको यहाँ पर आवंटित किए जाएंगे। इस प्रकार से एमफिल पीएचडी वालों को तीस अंक, जेआरएफ नेट सेट वालों को अधिकतम सात अंक और अवार्ड के लिए तीन अंक यहाँ पर निर्धारित है। तो इस आधार पे 100 अंकों की पूरी लिस्ट बनेगी और 100 अंकों अंकों की लिस्ट के आधार पे जो जितने भी अंक आपके यहाँ पर बनेंगे उसके आधार पर जो है यहाँ पर आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। जो टॉप कैन, जो जिनका अच्छा एकेडमिक स्कोर बन जाएगा उनको यहाँ पर कॉल दी जाएगी, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बाद जो है सिलेक्शन आपका हो जाएगा। ये तो तरीका था यूनिवर्सिटी में। यहाँ पे कॉलेज में कुछ अलग रहता है। कॉलेज में जो है सेम ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन की परसेंटेज के आधार पर आपको अंक दिए जाएंगे, लेकिन अंतर केवल इतना सा होगा कि अंक जैसे यहाँ पे ये यूनिवर्सिटी के आप देख सकते हैं, यहाँ पे अंकों का जो आवंटन है वो भी अलग अलग किया गया है। अस्सी परसेंट एन एबो वालों को पंद्रह अंक दिए गए ग्रेजुएशन में, जबकि यहाँ पर इक्कीस अंक दिए गए हैं। तो यहाँ पे एक अंतर तो ये है, दूसरा अंतर ये है कि यहाँ पे पीएचडी वालों को यूनिवर्सिटी के सिलेक्शन प्रोसेस में तीस अंक दिए जाते थे, लेकिन यहाँ पर पच्चीस अंक दिए जाते हैं। तो केवल यही अंतर है और बाकी सिलेक्शन का प्रोसेस इसी प्रकार से रहेगा। एकेडमिक स्कोर के आधार पर आपको यहाँ पर कॉल दी जाएगी।
उसके बाद इंटरव्यू होगा और सिलेक्शन आपका इस प्रकार से होगा। नाउ ये तो आपका दूसरा मेथड था। अब तीसरा मेथड कौन सा है जिसमें आपको यहाँ पर अब marks of academic qualification, personal achievement, यहाँ पे अगर आपके पास जैसे कि tenth, twelfth, graduation, post graduation की परसेंटेज के आधार पर आपको यहाँ पर कुछ अंक दिए जाते हैं, जो परसेंटेज है उसी के रेशो में। उसके बाद आपने अगर एमफिल कर रखी है या पीएचडी कर रखी है तो उसके लिए भी कुछ अंक अंक आपको दे दिए जाते हैं। उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होता है, फिर इंटरव्यू होता है। अब यहाँ पे ये सिलेक्शन का प्रोसेस कौन करता है, तो हरियाणा राज्य लोक सेवा आयोग इसको फॉलो करता है। एंड यहाँ पे जैसे कि 2016-2019 में यहाँ पर देख सकते हैं रिटन एग्जाम 50-50 अंकों का रहा है दोनों ही सालों में। एकेडमिक क्वालिफिकेशन पर्सनल अचीवमेंट के लिए 2016 में 30 अंक रहे थे एंड 2019 में 37.5, और फिर इंटरव्यू 20 अंकों का था, उसके बाद 12.5 अंकों का कर दिया। 2022 में जो है यहाँ पर अगर कुछ चेंजेस होगा तो then I will, यहाँ पे जो है आपको वीडियो ऑलरेडी मैंने जो है यहाँ पर बना भी रखी है। एंड यहाँ पे जो है uh, कुछ चेंजेस अगर हुआ 2023 में तो डेफिनेटली जो है आपको यहाँ पर आपको ये इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी। तो कहने का मतलब यह है कि रिटन एग्जाम भी होगा, जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है उसका वेटेज भी मिलेगा एंड इंटरव्यू भी यहाँ पर आपका होने वाला है। तो हरियाणा राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा जो है इस प्रकार का पैटर्न सिलेक्शन का जो है यहाँ पर फॉलो किया जाता है। तो यहाँ पे जो है अगर हम प्राइवेट यूनिवर्सिटीज की बात करें तो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में नॉर्मली इंटरव्यू आधारित सिलेक्शन होता है। आपका जो है यहाँ पर आवेदन मांगेंगे, उसके बाद इंटरव्यू के लिए आपको यहाँ पर कॉल देंगे। इंटरव्यू जो है अगर आपका अच्छा जाता है तो आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी में Assistant Professor बन सकते हैं। काफ़ी अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज है जो यूजीसी रेगुलेशन या यूजीसी का जो पे स्केल है वो फॉलो करती है, तो डेफिनेटली जो है यहाँ पे भी जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो है आप यहाँ पर विश्लेषण कर सकते हैं कि किस प्रकार से जो है यहाँ पर आपका selection process होता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी, एकदम क्लैरिटी मिली आपको, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि काफ़ी जो है मेहनत के साथ मैं वीडियो आपके लिए लेकर आता हूँ। साथ ही साथ अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं करें तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली अपनी तीसरी वीडियो में, जिसमें हम आपको जो है और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन Assistant Professor के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर देंगे। तो चलिए तब तक कीप वॉचिंग, thank you.